दोस्तों, आज की इस video में हम लोग yono sbi से एक नए credit card के लिए अप्लाई करना सीखेंगे। इस video में मैं आप लोगों को credit card के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं दूंगा, केवल अप्लाई करना सिखाऊंगा। यदि आपको credit card के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मेरे इस video को देखने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आप लोगों को credit card के बारे में पूरी जानकारी दे दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, sbi का credit card लेने की ज़रूरत मुझे इसलिए पड़ी क्योंकि मैं ऑनलाइन शॉपिंग ज़्यादा करता हूँ। यदि आप भी ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो आप लोगों को पता ही होगा कि हम जो ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं उसका पेमेंट हम अपने credit card, डेबिट कार्ड या एटीएम कार्ड से कर सकते हैं। लेकिन शायद आप लोगों को ये पता नहीं होगा कि यदि हम अपने एटीएम कार्ड के बजाय credit card से बिल का पेमेंट करते हैं तो वहाँ पर हमें एटीएम कार्ड के बजाय credit card पे ज़्यादा डिस्काउंट मिलता है। और यदि हम credit card से बिल का पेमेंट करते हैं तो वहाँ पर हमें अच्छा खासा रिवार्ड्स पॉइंट तथा बोनस मिल जाता है। तो sbi का नया credit card apply करने के लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल के अंदर yono sbi application को ओपन कर लेते हैं और उसमें Mpin के ज़रिए लॉगिन हो जाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर yono sbi के अंदर लॉगिन हो चुका हूँ। yono sbi के डैशबोर्ड पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसमें से एक ऑप्शन है कार्ड्स। तो हम इस कार्ड पे क्लिक करेंगे। My credit card के अंतर्गत तीन ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें सबसे नीचे में दिया है get a new SBI credit card, तो हम इसमें क्लिक कर देंगे। यहाँ पर दो ऑप्शन हो रहे हैं, ब्राउज कार्ड्स और नीचे में दिया है find your perfect credit card. यदि आप चाहें तो ब्राउज कार्ड पर क्लिक करके मैनुअली अपनी इच्छा के अनुसार कोई भी sbi का credit card ले सकते हैं। लेकिन आपको ये पता नहीं है कि आपके लिए sbi का कौन सा credit card बेस्ट रहेगा, तो आपको क्या करना है, find your perfect credit card इस पर क्लिक करना है। नीचे लिखा है लेट्स बिगिन, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ लिखा है अंडरस्टैंडिंग योर नीड्स, यानी यहाँ पर हमारे ज़रूरत के हिसाब से जो भी बेस्ट credit card होगा yono sbi हमें सजेस्ट करेगा। यहाँ पर कुछ आइकन मिल रहा है, तो इस सभी आइकन में आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद सबसे नीचे लिखा है नेक्स्ट, तो यहाँ से हम नेक्स्ट कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर एक और स्लाइड बार है, तो आपकी सालाना इनकम जितनी भी है उसे यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे 2 लाख कर देता हूँ। मैक्सिमम आप 30 लाख तक सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने केवल यहाँ पे 2 लाख कर दिया है। अब सबसे नीचे में लिखा है नेक्स्ट, तो यहाँ से हम नेक्स्ट कर देंगे।
यहाँ पर एक बात मैं आपको क्लियर कर दूँ कि यदि आप किसी भी तरीके का कमाई नहीं करते हैं, यानी आपके पास कोई भी इनकम सोर्स नहीं है, तो sbi आपको credit card देने से मना कर सकता है। अब यहाँ पे आ गया योर मंथली एक्सपेंसेस, यानी हम जो महीने में खर्चा करते हैं उस खर्च को यहाँ पे हमें दिखाना है। जैसे फर्स्ट नंबर पे है डाइनिंग, यानी होटल वगैरह में जाके हम खाना कितने खाते हैं उसे यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। स्लाइड बार को इस तरीके से खिसका दीजिए। महीने में आप होटल वगैरह में जितना भी खाने पे खर्च करते हैं उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद नीचे में फ्यूल, यानी आप अपनी गाड़ी में कितने का पेट्रोल या डीजल डलाते हैं उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ कर देता हूँ छः हज़ार। उसके बाद इंटरनेशनल है, यदि आपके खर्चे इंटरनेशनल हैं तो इसको भी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरा विदेशी खर्चा कुछ भी नहीं है इसलिए मैं इसको जीरो रहने देता हूँ। नीचे दिया है मूवी, यानी आप थिएटर वगैरह में जाकर महीने में कितने का मूवी देखते हैं तो उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर करता हूँ दो हज़ार। उसके बाद नीचे दिया है शॉपिंग, तो आप महीने में कितने का शॉपिंग करते हैं उसको सेलेक्ट कर लीजिए। मैं महीने में लगभग दस हज़ार कर देता हूँ। उसके बाद नीचे दिया है ट्रेवल यानी यात्रा, तो महीने में आप आने जाने के ऊपर कितना खर्चा करते हैं उसको सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे ट्रेन, फ्लाइट, इनसे आप महीने में कितनी बार यात्रा करते हैं और उसका कितना खर्चा आता है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं आप करता हूँ दो हज़ार। तो यहाँ पे लिखा आ गया टोटल मंथली एक्सपेंसिव बाईस हज़ार रुपया। इन सबको आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरा महीने में खर्च लगभग बाईस हज़ार के आसपास होता है, तो इसलिए मैंने इतने का सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद सबसे नीचे दाहिने साइड में लिखा है शो कार्ड, तो हम शो कार्ड पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम शो कार्ड पे क्लिक करेंगे तो yono sbi हमें सजेस्ट कर देगा कि हमारे लिए बेस्ट credit card कौन सा है। यहाँ देख लिखा है our suggestion simply save S B I card. यहाँ नीचे में दिया है अदर कार्ड। वैसे तो yono sbi ने हमारी ज़रूरतों को देखते हुए हमें इस credit card को सजेस्ट किया है, लेकिन यदि हम चाहें तो इन दोनों कार्ड में से भी किसी को ले सकते हैं। चलिए मैं इस पहले वाले कार्ड को ही ले लेता हूँ। तो इस पर हम टैप करेंगे। ये है simply save S B I credit card. नीचे में तीन ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन है कि इस credit card पे हमें कौन-कौन सा ऑफर मिलेगा उसके बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, कौन-कौन सा ऑफर, कितना रिवार्ड्स पॉइंट मिलेगा, ये सब दिया हुआ है। आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं। उसके बाद इस credit card के फीचर्स क्या हैं इस पर टैप करके हम जान सकते हैं। देखिए यहाँ पे रिवार्ड्स पॉइंट, वेलकम ऑफर, ये सब दिया हुआ है। नीचे भी बहुत कुछ है, इसे भी आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। तीसरे नंबर पे है फ़ी एंड चार्जेस। इस credit card पे कितना फीस और चार्ज लगेगा इसके बारे में हम यहाँ से जान सकते हैं।
देखिए, इस कार्ड पे जो एनुअली चार्ज है चार सौ निन्यानवे रुपये, यानी इस credit card के लिए सालाना चार्ज हमें चार सौ निन्यानवे देना पड़ेगा। यदि हम रिन्यूअल कराते हैं कार्ड को तो सेकेंड ईयर से हमें चार सौ निन्यानवे देना पड़ेगा। और यदि हम एक साल में एक लाख रुपए का परचेजिंग कर लेते हैं तो ये सब चार्ज हमें नहीं देना पड़ेगा। जो भी यहाँ पर चार्ज लगेगा वो सब जीरो हो जाएगा। मेन चार्ज यही होता है। और ये बाकी चार्ज जो है, यदि आप कोई मिस्टेक करते हैं तो उस पर चार्ज लगाया जाएगा। जैसे credit card से ख़रीदारी के बाद यदि आप टाइम से पेमेंट नहीं करते हैं तो उनका चार्ज यहाँ पर दिया गया है। यदि आप इस credit card से एटीएम मशीन से पैसे निकालते हैं तो उसका चार्ज भी इसमें दिया गया है। यानी इस तरीके का चार्ज यहाँ पे दिया गया है। आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। अब नीचे में लिखा है अप्लाई नाउ, तो हम अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं। यहाँ लिखा है सिलेक्ट सिटी, तो इसमें क्लिक करके हम सिटी को सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मेन में जो भी सिटी है उन सभी सिटी का नाम दिया है। यदि आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम इसमें नहीं है तो आप अपने आसपास के किसी डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कर लेता हूँ वाराणसी। उसके बाद नीचे लिखा है प्रोसीड, तो हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें अपने अकाउंट नंबर को सेलेक्ट करना है, तो इसमें आप टैप करेंगे। यदि आपके एक से ज़्यादा अकाउंट नंबर होंगे तो वो सभी बैंक अकाउंट यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो आपको जिस भी अपने बैंक अकाउंट में credit card चाहिए उसको सेलेक्ट कर लीजिए। मेरे पास एक ही बैंक अकाउंट है इसलिए मैं इसी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद I agree पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए हमारे बैंक अकाउंट में जो हमारा पर्सनल डिटेल है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ चुका है। First name, middle name, last name, date of birth, gender, ये सब दिया हुआ है। यहाँ लिखा है क्वालिफिकेशन, तो इसमें क्लिक करके हम अपने क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ से करता हूँ ग्रेजुएट, ऑक्यूपेशन है यानी व्यवसाय, तो इसमें क्लिक करके हम अपने व्यवसाय को सिलेक्ट कर लेंगे। यदि आप नौकरी करते हैं तो सैलरी पे क्लिक कीजिए। यदि आपका खुद का बिजनेस है तो सेल्फ एम्प्लॉय पे, यदि आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट पे। मैं सेल्फ एम्प्लॉय पे क्लिक करता हूँ। यहाँ दिया है ग्रॉस एनुअल इनकम, तो इसमें क्लिक करके मैं अपनी सालाना इनकम को यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं यहाँ से करता हूँ अप टू टू लाख यानी दो लाख। यहाँ पर मेरा पैन कार्ड नंबर ऑटोमेटिक आ चुका है। ईमेल आईडी ब्लैंक है, हम चाहें तो इसमें ईमेल आईडी दे सकते हैं। चलिए मैं ईमेल आईडी दे देता हूँ। यहाँ पर हमने ईमेल आईडी दे दिया है, मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक आ गया है। अब सबसे नीचे लिखा है सेंड ओटीपी, तो हम सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो हमारे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ इंटर ओटीपी में डाल देंगे। ओटीपी डालने के बाद सबसे नीचे लिखा है सबमिट, तो हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे।
पहला स्टेप कंप्लीट हो गया है और दूसरे स्टेप में हम पहुँच गए हैं, जहाँ पर हमारा पूरा एड्रेस दिया हुआ है। यहाँ पिन कोड ब्लैंक है, तो इस डाउन एरो पर क्लिक करके आप अपने पिन कोड को सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हमें कंपनी का नाम देना है, तो आपकी यदि खुद की कंपनी है तो उसका नाम दे सकते हैं, और यदि आप किसी और कंपनी में काम करते हैं तो उस कंपनी का नाम दे सकते हैं। आपका जो भी पोस्ट है उस पोस्ट को यहाँ से लिख दीजिए। कितने साल से आप यहाँ काम कर रहे हैं, मैं यहाँ पर लिखता हूँ पाँच साल। ये सब डालने के बाद सबसे नीचे लिखा है नेक्स्ट, तो यहाँ से हम नेक्स्ट कर देंगे। तीसरा स्टेप कंप्लीट हो गया है और हम चौथे स्टेप में पहुँच गए हैं। ये जो मेलिंग एड्रेस आपने दिया है वो आपका रेसिडेंशियल है या ऑफिस का है, तो उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ से ऑफिस कर देता हूँ। उसके बाद इन दोनों को हम ब्लैंक छोड़ देते हैं, ये ऑप्शनल है। यहाँ से हम टर्म्स एंड कंडीशन को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद सबसे नीचे लिखा है सबमिट, तो हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों फाइनली हमने यहाँ पर SBI के नए credit card के लिए अप्लाई कर दिया है और हमारे उस credit card का नाम है सिंपली सेव SBI card. हमने यहाँ पर सक्सेसफुली एप्लीकेशन सबमिट कर दिया है। इस credit card को बनकर हमारे घर तक आने में लगभग एक महीने का टाइम लग सकता है, क्योंकि लगभग 15 से 20 दिन इस एप्लीकेशन का वेरिफिकेशन होने में ही लग जाएगा। यदि हम इस credit card के लिए अप्लीकेबल होते हैं तो ये credit card हमें इशू कर दिया जाएगा और लगभग एक महीने के अंदर ये credit card हमें मिल जाएगा। तो इसी प्रकार से आप लोग भी yono sbi में अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस video में बस इतना ही। उम्मीद है ये video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली video में। तब तक के लिए thank you दोस्तों।